अगर आप भी share market से पैसा कमाना चाहते हैं लेकिन आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है तो आपको चिंता करने की कुई आवस्चेकता नहीं है क्योंकि इस वीडियो में आज मैं आपको share market के बारे में बिस्तार से बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं पहले हम समझते हैं कि share market क्या होता है share market एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर सवी कॉम्पानियों के share को खरीदा और बेचा जाता है share market में लोग पैसा लगाते हैं और इसे दो गुना पैसा कमाने की उमीद रगते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा है कि लोग share market पे अपने सारे पैसे निवेश कर देते हैं और बात में उन्हें गभा वैडते हैं किसी कॉम्पानी के share को खरीदने का मतलब है कि उस कॉम्पानी का हिस्सेदार बन जाना आप जितने पैसे से कॉम्पानी के share को खरीदते हैं उस हिसाब से आपको कॉम्पानी क की हिस्सेदारी मिल जाती है यानि अगर भविश्य में कुमपानी का कुई मुनाफा होता है तो उसका कुछ हिस्सा आपको भी दिया जाता है और अगर कुमपानी का कुई घाटा हो जाता है तो बात में आपको पैसे नहीं मिलते हैं अगर आप share market में निवेश करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक demand account बनाना होता है demand account बनाने पर आपको एक unique ID दी जाती है जिसके दोरा आप training कर सकते हैं और बात में investment भी कर सकते हैं अगर आप भी अपना demand account खुलवाना चाहते हैं तो आप financial planner की सहाता ले सकते हैं लेकिन आप zero धा और angel brooking जैसे जानी मानी company की जरिये भी अपना demand account खुलवा सकते हैं share market में निवेश करने के लिए आपको जल्दबाजी नहीं करनी है अगर आपके पास share market का ज़्यादा experience नहीं है और आप share market में नए हैं तो आपको शुरुआत में कम पोईसों से निवेश करना चाहिए शुरुआत समय में आप share बजर के मामले में किसी experience व्यक्ति की भी सायाता ले सकते हैं जो आपका सही तरह से mark दसन करें share market एक जुकिम भर जगा होती है यहाँ पर experience और समझदार लोग की टिक पाते हैं अगर आपको share market की ज़्यादा जनकारी नहीं है और अगर जनकारी है भी तो आपको एक ही सेक्टर में निवेश करने से बचना है आपको निवेश के लिए अलग अलग सेक्टर में हाथ जाइए ध्यान रहे कि आपको उनी सेक्टर में निवेश करना है जहां जादा संभाव बनाए होती है जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि share market एक जुकिम भरी जगा होती है यहाँ पर आपको उतर चड़ाप देखने को मिलते रहते हैं इसलिए आपको खुद को share market से को मिल रही है तो आपको वहां से पैसे को तुनत निकाल लेना चाहिए जो लोग share बाजार में निवेश करते हैं उन्हें हमेशा अव्वाव से दूर ही रहना चाहिए क्योंकि अव्वाव हमेशा पैसा डुबाने का ही काम करता है आम तोर पर लोगों के दोरा कंपानी के न होगा ताकि भविश्य में आपको कोई नुकसान ना हो अगर आप share मार्केट में निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपको हमेशा अपने भविश्य को ध्यान में रखकर ही निवेश करना चाहिए जिस कमपानी के share में आपको कोई सख हो या फिर उसका पिछला रेकर अगर आप भी ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाना चाहते हैं तो इन श्टॉक एस्टेंज में निवेश करके पैसे कमा सकते हैं और अपनी परिशानियों को समाप्त कर सकते हैं लेकिन share मार्केट में हमेशा लाप होगा इस बात की कोई गैरेंटी नहीं होती है यदि किशी कमपानी को नुकसान होता है तो उस कमपानी के share खरीतने वाली व्यक्ति को भी वो नुकसान जिलना पड़ता ह अगर आप share बाजार में निवेश करके पैसे कमानी की सोच रहे हैं तो इसकी सुरुआत हमेशा छोटी पुंजी से ही करनी चाहिए अगर आपने लंबे समय के निवेश लक्षे बना रखे हैं तो आपको निवेश के दोरां बदलाओ लाते रहना चाहिए share मार्केट में share ख करने से पहले एक अच्छा भूकर चून लेना चाहिए जो शेयर को वाय और सेल करने के लिए कम से कम फिस लेता हो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि share मार्केट से पैसे कैसे कमाए उमिद करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको इस व कमेंट का जवाब जल्द ही जल देने की प्रयास करेंगे तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिन